यदि आप भारतीय स्टेट बैंक के कस्टमर हैं या अदर किसी बैंक के कस्टमर हैं, यदि आपका account hold हो गया है तो उसे कैसे हटाएँ? बैंक खातों पर होल्ड क्यों लगता है? होल्ड हटाने का सबसे आसान तरीका क्या है? आपने जब अपना बैलेंस चेक किया तो ज़ीरो दिख रहा है, जबकि आपको पता है आपके अकाउंट में पैसे हैं। फ़ोन पे, गूगल पे, योनो से, एसबीआई से, नेट बैंकिंग से या फिर मिस कॉल अलर्ट से चेक कर रहे हैं तो ज़ीरो शो हो रहा है और आपके सारे ट्रांजैक्शन जो हैं रोक दिया गया है। कोई भी बैलेंस का ट्रांजैक्शन नहीं कर पा रहे हैं और अपने खाते से पैसे नहीं खर्च कर पा रहे हैं, तब तो आपको तुरंत जान जाना चाहिए कि आपके खाते पर होल्ड लगा दिया गया है। अब होल्ड तीन केस में लगाया जाता है। तो दोस्तों मैं आप लोगों को बता दूं, पहला केस है, पहले केस में तब लगाया जाता है जब आपके खाते में इनवैलिड ट्रांजैक्शन किया जाता है, मतलब आपके खाते में कहीं गलत जगह से ट्रांजैक्शन हो रहा है या फिर आपके खाते में कहीं गलत जगह से पैसे डेबिट हो रहे हैं। इनवैलिड ट्रांजैक्शन की वजह से आपके खाते में होल्ड लगा दिया जाता है। दूसरा रीज़न ये हो सकता है आपका केवाईसी कंप्लीट ना हो। अगर आपके खाते में केवाईसी कंप्लीट नहीं होगा तो आपके खाते को होल्ड लगा दिया जाता है। तीसरा केस है अगर आपने कोई लोन ले रखा है और उसका ईएमआई कट रहा है मंथली बेस पर या फिर किसी किसी टाइम पर और आपने उसका एक दो ईएमआई मिस कर दिया है, पे कर रहे थे और बीच का जाकर आपका एक या दो या तीन मिस कर दिए तो ऐसे में आपके खाते में होल्ड लगा दिया जाता है। इसको कैसे हटाएं? तो दोस्तों पहले केस की हम लोग बात कर लेते हैं। अगर आपका इनवैलिड ट्रांजैक्शन है तो आपको बैंक जाना है, आपको अपना डॉक्यूमेंट वगैरह दिखाना है कि आपने पैसे कहां कहां ट्रांजैक्शन किए हैं और कहां से पैसे आए हैं, उसका क्लियर रीजन बताना है और एप्लीकेशन दे देना है तो वो हट जाएगा। अगर आपका केवाईसी कंप्लीट नहीं है तो आप घर बैठे बैठे केवाईसी ऑनलाइन कंप्लीट कर सकते हैं या ब्रांच भी जा सकते हैं, वहां से केवाईसी का फॉर्म लेकर वहां से भी आप लोग केवाईसी कंप्लीट कर सकते हैं। तीसरा रीज़न है कि अगर आप ईएमआई टाइम से भर नहीं रहे हैं तो आपके अकाउंट को होल्ड कर दिया जाता है और जो कुछ पैसे आपके अकाउंट में हैं उसको होल्ड कर दिया जाता है और आप वो पैसे खर्च नहीं कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका भी account hold है तो इसका मतलब आपके अकाउंट में कोई इनवैलिड ट्रांजैक्शन हुआ है या फिर केवाईसी कंप्लीट नहीं है या तो आपने कोई ईएमआई मिस कर दिया है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी कि किस प्रकार से आप लोगों का अकाउंट जो है वो होल्ड हुआ है। तो दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।